हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? आज से दो से तीन महीने पहले मैंने आप सभी के साथ घी से फेशियल किस तरीके से किया जाता है शेयर किया था। उस वीडियो को आपने बहुत सारा प्यार दिया, काफ़ी लोगों ने उसे ट्राई किया और बहुत लोगों को उसका अच्छा रिजल्ट मिला। तो उस पर मेरे कमेंट्स ये आए थे कि मैम अब आप हमें ये बताएं कि कोकोनट ऑयल में क्या-क्या डाल के हम अपना फेशियल अपने घर पे कर सकते हैं जिससे हमें ड्राई स्किन से छुटकारा मिले और हमारे चेहरे पे ग्लो आए। तो चलिए, मैंने आज यही वाला फेशियल ट्राई किया था, मुझे इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा लगा, तो मैंने सोचा चलो मैं आप सभी को भी बता देती हूँ। आपको करना क्या है, एक आपको लेना है बाउल, उसके अंदर आपको डालना है कोकोनट ऑयल। अभी देखिए मैंने इसे धूप में तो रखा था लेकिन ज़्यादा धूप नहीं थी तो हल्का सा ही मेल्ट हुआ है। आप चाहो तो कोकोनट ऑयल को निकाल के गैस पे गर्म करके भी ले सकते हो, ठीक है ना, क्योंकि विंटर सीजन है ना, बहुत ही जल्दी से जम जाता है। तो यहाँ पे एक चम्मच के करीबन आपको लेना है कोकोनट ऑयल। इसके अंदर आपको डालना है एक चम्मच भर के बेसन। बेसन की जगह आप चावल का आटा ले सकते हो, गेहूं का आटा ले सकते हो, मसूर की दाल का पाउडर ले सकते हो, जो आपकी स्किन को सूट करे आप वो वाला पाउडर ले सकते हो। अगर कुछ भी आपकी स्किन को सूट नहीं करता है तो आप ले सकते हो, या तो चंदन का पाउडर ले लीजिए, ऑरेंज पील पाउडर ले लीजिए, मुल्तानी मिट्टी पाउडर ले लीजिए। सॉरी मेरा डॉगी आ गया। तो मुल्तानी मिट्टी पाउडर भी आप ले सकते हो अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो। नहीं है तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप बेसन या जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं वो सारी चीज़ें ले लीजिए। अब मैंने इसे मिक्स किया है गुलाब जल डाल के। अगर आपकी स्किन को गुलाब जल सूट नहीं करता है तो इसकी जगह आप ले सकते हो या तो सादा पानी ले लीजिए, या फिर छाछ ले सकते हो, दही ले सकते हो, दूध ले सकते हो, जो भी आपकी स्किन को सूट करे आप वो वाला ले सकते हो। लेने के बाद इन सारी चीज़ों को आप आपस में अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसके अंदर गुलाब जल और डाला है क्योंकि जो इसकी कंसिस्टेंसी थी ना मुझे थोड़ी सी थिक लग रही थी और मुझे ज़्यादा। जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपना चेहरा पहले तो धोना है, अच्छे से साफ करना है। आपके चेहरे पे धूल मिट्टी गंदगी मेकअप नहीं होना चाहिए। अगर आप घर से बाहर से आए हो तब भी आपको अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन करना है। किचन से खाना बना कर आए हो तब भी आपको अपने चेहरे को साफ करना है। जो पैक बना के आपने रखा हुआ है इसे लेकर आपको अपने पूरे चेहरे पे नीचे से लेके ऊपर की साइड अप्लाई करना है। ये पैक इतना ज़्यादा इफेक्टिव है कि आपके चेहरे की अगर स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो गई है, आपको लगता है कि आपका काम धूप का है, कि आपको घंटों धूप में रहना पड़ता है, तो उसकी वजह से जो आपकी स्किन है काफ़ी ज़्यादा डल हो गई है, डार्क हो गई है, आपके चेहरे की चमक तो जैसे कि खो सी गई है, तो आपके चेहरे की चमक को लौटाने में आपकी हेल्प करेगा। आपकी स्किन को बिल्कुल भी डार्क नहीं होने देगा, आपकी स्किन को डैमेज नहीं होने देगा। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो उसको एकदम ग्लोइंग बनाने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। जो ये पैक था इसे लेकर मैंने अपने पूरे चेहरे पे कर लिया है अच्छे से सेट। अगर आप चाहो, आपके पास में टाइम है तो ये वाला पैक आप दो बार भी लगा सकते हो दिन में। जैसे कि मॉर्निंग में जब आप नहाने के लिए जाते हो, नहाने से दो मिनट पहले अपने पूरे चेहरे पे लगा लीजिए और हल्के हल्के हाथों से मसाज करते हुए अपने चेहरे को साफ कर लीजिए, सॉरी साफ कर लीजिए।
जब आप इवनिंग में या फिर नाइट में सोते समय अपना स्किन केयर करते हो, तब आप इसे 10 मिनट के लिए या 5 मिनट के लिए अपने चेहरे पे लगा लीजिए। हल्के-हल्के हाथों से रब करते हुए अपने चेहरे को धो लीजिए। चेहरा धोने के लिए आपको लेना है हल्का गुनगुना पानी, क्योंकि हमने इसके अंदर डाला है कोकोनट ऑयल और उसकी जो चिपचिपाहट है ना चेहरे से पूरी तरीके से निकलनी चाहिए, तो वो ठंडे पानी से तो निकलेगी नहीं, तो इसलिए आपको लेना है हल्का गुनगुना पानी। अब देखिए इसे मैंने लगाकर पूरे 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था। उसके बाद मैं यहाँ पे अपने हाथों को मैंने हल्का सा गीला कर लिया है और हाथों को गीला भी मैंने गुनगुने पानी से ही किया है। उसके बाद आपको हल्के-हल्के हाथों से अपने पूरे चेहरे की मसाज करनी है। मसाज करते हुए आपको क्या है ना, जब आप मसाज करोगे ना, अगर आपके पास में टाइम है तो 2 मिनट के लिए मसाज ज़रूर करें, क्योंकि मसाज करने से क्या होगा, जो आपकी स्किन पे गंदगी है वो अंदर से बाहर निकलेगी और आपकी स्किन को एकदम क्लियर बनाएगी, ठीक है ना। तो मसाज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा ये है, जो मैंने इसमें डाला था बेसन, जो बेसन था ना हल्का मोटा था, मतलब थोड़ा सा मोटा पिसा हुआ था, तो ये स्क्रब का काम भी बहुत ही अच्छे से करता है। जब आप इस तरीके से हल्के-हल्के हाथों से मसाज करते हुए इस पैक को निकालोगे ना, तो चेहरे पे चमक लाने में हेल्प करेगा, चेहरे की डेड स्किन को निकालने में हेल्प करेगा, चेहरे पे बहुत ज़्यादा काले दाग धब्बे हैं, डार्क स्पॉट्स हैं, तो उन्हें धीरे-धीरे साफ करने में भी आपकी हेल्प करेगा। तो यहाँ पे 2 मिनट मेरी मसाज कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद मैंने हल्के पानी से अपने चेहरे को धो लिया है। चेहरा धोने के बाद चेहरे को आपको हल्का सा ड्राई करना है, पूरी तरीके से नहीं करना। लास्ट में जैसे कि मैं आप सभी लोगों को बताती हूँ कि आपको अपने चेहरे पे सनस्क्रीन ज़रूर लगानी है, इसके बगैर तो नहीं रहना है। अगर नाइट में आप ये वाला स्किन केयर कर रहे हो तो नाइट में आप अपनी कोई भी स्किन की सॉरी कोई भी नाइट क्रीम लेकर अपने पूरे चेहरे पे अप्लाई करिए, अपने चेहरे पे लगाइए और उसके बाद आप सो जाइए। अगर आप ये वाला स्टेप दिन में कर रहे हो तो नाइट वो सॉरी तो सनस्क्रीन लगानी है, और अगर कुछ भी नहीं लगाना चाहते तो एलोवेरा जेल तो आपको अपने चेहरे पे लगाना ही लगाना है। तो देखिए लास्ट में मैंने अपने चेहरे पे सनस्क्रीन लगाई, उसमें मैंने हल्का सा आलमंड ऑयल ले लिया था, मिला लिया था मिक्स करके अपने पूरे चेहरे पे लगाया। चेहरे पे ग्लो आप देख सकते हो। इससे आप मेरे कहने से एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको मतलब बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। मेरे मुंह में छाले हो, हो रखे ना, तो थोड़ी सी बोलने में मुझे प्रॉब्लम हो रही है।